हरियाणा के इलेक्शंस कल बहुत सारी यादें वापस लेकर आ गए, क्योंकि छत्तीसगढ़ के इलेक्शंस की तरह बिल्कुल हरियाणा का इलेक्शन हुआ, उसका रिजल्ट रहा और इसलिए कई डिबेट्स में सीनियर पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स ने ये बात साफ तौर पर कही और ये कांस्टेंट कमेंट था जो हर किसी की तरफ से आया कि किस तरह से हरियाणा का इलेक्शन पूरा छत्तीसगढ़ के जैसे हुआ, क्योंकि वहां पर भी उम्मीद यही जताई जा रही थी कि Congress फुल बहुमत के साथ वहां पर आएगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। बाद में बीजेपी ने ही बाजी मार ली और बहुत क्लोज फाइट रही। और किस तरह से ये दोनों इलेक्शंस में पैरेलल्स ड्रॉ कर सकते हैं, कैसे ये सिमिलर रहे, इसी टॉपिक पर बात करने के लिए आज हमारे साथ political expert, senior political expert Sunil Kumar ji मौजूद हैं। इनको अप्रोक्सीमेटली हाफ सेंचुरी का जर्नलिस्टिक एक्सपीरियंस है और मैं समझती हूं इनसे ज्यादा बेहतर कोई नहीं हो सकता इस टॉपिक के लिए। सर, आ, किस तरह से एक कॉमन जो पॉलिटिकल मैंने देखा काफी ज्यादा पॉलिटिकल गुरुज टीवी डिबेट्स पर करते आए कि बिल्कुल छत्तीसगढ़ की याद आ गई उन्हें, एक पॉलिटिकल डेजावू हो गया लोगों को कि किस तरह से छत्तीसगढ़ में भी कयास लगाए जा रहे थे, कई लोग कॉन्फिडेंटली 50 पार यहां पर भी भूपेश बघेल की सरकार को दे रहे थे जो रूलिंग पार्टी थी, लेकिन उसके बावजूद बीजेपी बिल्कुल एक महीने में इलेक्शन मैदान पर उतरकर लास्ट में फाइनल केक लेकर चली जाती है और बिल्कुल हरियाणा में भी उसी तरह से हुआ। आपको क्या लगता है सबसे बड़ी वजह इसकी क्या हो सकती है कि बिल्कुल हरियाणा में भी इसी तरह से देखा नहीं जा रहा था कि बीजेपी आएगी, लेकिन लास्ट में ऐसा कुछ तो मैजिक हुआ, बीजेपी की स्ट्रैटेजी ने काम किया, और कौन सी ऐसी स्ट्रैटेजी तो बीजेपी के लिए एकदम कारगर रही वहां?
मैजिक इसमें कुछ भी नहीं है, ये केवल स्ट्रेटेजी की बात है। और स्ट्रेटेजी से भी बड़ी मुझको एक बात लगती है कि ये पार्टी ऑर्गेनाइजेशन की बात है। आज Congress संगठन के भीतर जिस दर्जे की अराजकता देखने मिलती है, वैसी अनार्की बीजेपी के भीतर कभी आप कल्पना भी नहीं कर सकते, कम से कम मोदी और शाह के रहते हुए। वो वक्त गुजर गया जब बीजेपी के भीतर कोई बगावती तेवर के लोग हो सकते थे। अभी आप छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश, जहां चुनाव हुए हैं, जहां होने हैं, आप देख लीजिए, आप हरियाणा देख लीजिए, चुनाव के 200 दिन पहले उन्होंने अपने मुख्यमंत्री को हटा दिया, जिसने करीब करीब साढ़े नौ साल शायद पूरे किए थे वहां पर, मनोहर लाल, हटा दिया उन्होंने, बेदर्दी से हटा दिया, लोकसभा में लेके चले गए, केंद्रीय मंत्री बना दिया, लेकिन हरियाणा से हटा दिया। मुझको लगता है एक पार्टी जिसके भीतर ऐसा बड़ा फैसला लेने की हिम्मत हो एक, ताकत हो दो, Congress के पास मुझको दोनों ही नहीं दिख रही है, न हिम्मत न ताकत। वहां पे अगर आप देखेंगी तो दीपेंद्र, वहां पे आप देखेंगी तो हुड्डा और शैलजा, इनके बीच जिस दर्जे की लड़ाई चल रही थी, ये बहुत खतरनाक लड़ाई थी, बहुत खराब लड़ाई थी। शैलजा के बारे में कहा जा रहा था कि प्रचार करने भी नहीं निकल रही हैं वो, क्योंकि जीत के आ जाएगी Congress पार्टी तो मुख्यमंत्री तो हुड्डा बनेंगे।
भूपेंद्र हुड्डा, हाँ।
इनके आपस में बातचीत भी बंद थी। Rahul Gandhi को एक पब्लिक मीटिंग में इन दोनों का एक एक हाथ पकड़ के ऐसे खड़े रहना पड़ा स्टेज पे, जैसा आमतौर पे बॉक्सिंग के या कुश्ती के मुकाबले में दिखता है कि जीते और हारे हुए का हाथ पकड़ के ऐसे खड़े किया जाता है। Congress बहुत बदहाली से गुजर रही है। Congress लोकसभा में तीसरी बार हारी है लगातार, हरियाणा ये तीसरी बार हारी है लगातार। उसका ये हाल जो है, ये हाल कम बदहाल ज्यादा है। तो मेरा ये मानना है कि ये पार्टी संगठन ने ये चुनाव हारा है। राज्य के बारीक मुद्दों पे अभी जाना नहीं चाहता मैं, दोनों के मैनिफेस्टो की बहुत सारी अच्छी बुरी बातें हैं, लेकिन ये चुनाव जो हारी है Congress पार्टी, ये अपनी संगठन की कमजोरी से, जो पूरे दस साल वहां पर हरियाणा में अपने पार्टी के भीतर की गुटबाजी को ही काबू में नहीं रख सकी, ठीक वैसे ही जैसे कि पिछले पांच साल छत्तीसगढ़ में Bhupesh Baghel versus all others, Bhupesh Baghel के मुकाबले Congress के बाकी सारे नेता एक तरफ थे। बाकी नेताओं की भी इतनी हिम्मत नहीं थी कि भूपेश बघेल के खिलाफ कोई अभियान चलाएं। अभियान चलाया अकेले टीएस सिंहदेव ने, जिनको कि ढाई साल बाद मुख्यमंत्री बनना था। ये सबको मालूम है अब ये बात कि Congress में तय हुआ था। Congress पार्टी भूपेश बघेल को हटा नहीं पाई ढाई साल के बाद। अगर हटाती, अगर टीएस सिंहदेव मुख्यमंत्री बने रहते आखिरी के ढाई साल के लिए, तो शायद सरकार नहीं हारती Congress पार्टी यहाँ पर। आप भी देख रही हैं यहाँ पर लगातार कि भूपेश बघेल से जनता की जितनी जो नाराजगी थी, वो ढाई साल बाद हटा के अगर टीएस सिंहदेव को बना देते तो वो नाराजगी काफी हद तक धुल गई रहती, छट गई रहती। Congress आखिरी दिन तक नहीं कर पाई। पूरे के पूरे चुनाव को अगर आप देखें तो यहाँ पर छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल और उनकी टीम ने ये चुनाव भूपेश है तो भरोसा है इस नारे के साथ लड़ा। बाद में दिल्ली से आए हुए लोगों ने, जिनमें शैलजा भी थी, जिनमें और लोग थे, उन्होंने बड़ी कोशिश करके इस नारे को डाइल्यूट करने की कोशिश की कि Congress है तो भरोसा है, भरोसे की सरकार ऐसा। भूपेश के नाम को बड़े मुश्किल से वो किनारे कर पाए, लेकिन राज तो संगठन में, सरकार में और प्रदेश में अकेले भूपेश बघेल कर रहे थे।
ये बहुत बड़ी सिमिलैरिटी सर, थी सर, जो Congress में वहां पर भी एक इंटरनल, जैसे कि आपने कल शब्द का इस्तेमाल भी किया था हमारी इंटरनल डिस्कशन में कि इंटरनल सबोटाज किया था, मतलब Congress ने अपने आप को ही खत्म कर दिया था छत्तीसगढ़ में भी, और बिल्कुल उसी तरह हरियाणा में भी Congress ने अपने आप को खत्म कर दिया। Rahul Gandhi जो सीनियर लीडरशिप है, जो अब एलओपी भी है, वो भी ज्यादा कुछ कर नहीं पाए, ना उन्होंने छत्तीसगढ़ में कुछ ज्यादा कर पाए। हरियाणा में एलओपी बनने के बाद उनका ये पहला असेंबली इलेक्शन था और तीसरी बार कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी का आना जब उम्मीद नहीं जताई जा रही थी, जैसा कि ये भी हमारा एक डिस्कशन हुआ था कि कैसे सारे एग्जिट पोल्स, ये भी एक सिमिलैरिटी हुई छत्तीसगढ़ में भी, हर एक एग्जिट पोल, हर एक पॉलिटिकल गुरु,
हर opinion opinion poll, exit poll, सब कुछ, सब एक बारिंग वन एक्सेप्शन, हर चीज Congress को अनाउंस कर रही थी कि Congress की सरकार बन रही है।
बिल्कुल सारे सारे बिल्कुल कंफर्टेबल, हाँ,
लेकिन वही हुआ।
हरियाणा में भी बिल्कुल सर वही हुआ, सारे एग्जिट पोल गलत हुए।
लेकिन मुझको जो लग रहा है इन दोनों में अगर हम एक सिमिली देखने की कोशिश करें तो वो ये है कि दोनों जगह पार्टी के भीतर के लोगों ने सेबोटाज बहुत किया। जैसे छत्तीसगढ़ में करीब से ये चुनाव देख रहा था, आप भी देख रही थी, एक दर्जन ऐसी सीटें थी यहाँ पर जिसमें Congress विधायक जीतने लायक थे, लेकिन उनको हराया गया। पार्टी में सेबोटेज इतना बड़ा हुआ, यानी अगर वो सेबोटेज नहीं होता तो यहाँ की तस्वीर कुछ और रहती। लेकिन Congress पार्टी, मुझको ये लगता है कि भूपेश बघेल के मुख्यमंत्री रहते हुए, चूंकि इक्का दुक्का राज्य में ही Congress की सरकार थी और Congress संगठन में ने दिल्ली में बैठकर छत्तीसगढ़ को उसके मुख्य अपने मुख्यमंत्री को एटीएम की तरह इस्तेमाल किया था कि पैसा भेजो पैसा भेजो, ये चर्चा रहती थी। और अभी दिख भी रहा है कि सैकड़ों हजारों करोड़ की उगाही की गई थी। कितना पैसा गया मुझको नहीं मालूम, लेकिन भूपेश बघेल के करीबी लोग भी ये बताते थे कि हमारी तो मजबूरी है, हमको पार्टी को पैसा भेजना है। तो मुझको लगता है Congress संगठन का दिल्ली में बैठे हुए इतना मुंह नहीं था, इतनी जुबान नहीं थी कि वो भूपेश बघेल को किसी चीज के लिए रोक सकते। आपको ध्यान होगा भूपेश बघेल कोई असम चुनाव, यूपी चुनाव, हिमाचल चुनाव, सब जगह भूपेश बघेल को झोंका गया था। वो अपनी टीम के साथ और अपने खजाने के साथ जाते थे वहां पे। खजाना मैंने देखा नहीं है, टीम देखी है। कुल मिलाकर यह है कि भूपेश बघेल Congress पार्टी की ताकत से ज्यादा बड़े हो गए थे छत्तीसगढ़ में। ठीक उसी तरह मैं हुडा के बारे में, अभी आप आई हैं, मैं एडिटोरियल लिख रहा था अपना। आप देखिए कि ये हुडा जो है, मुख्यमंत्री जो थे वहां के, अपने मुख्यमंत्री रहते हुए Congress पार्टी के जो राजकीय दामाद हैं रॉबर्ट वाड्रा, उनके साथ जमीन के कई डिस्प्यूट जो हैं, कई कंट्रोवर्सी, कई घोटाले जमीनों के, जो घोटाला कहा जा रहा है जिनको, उसमें ईडी की जांच में घिरे हुए हैं। तो अब अगर Congress का जो दामाद है वो, उसको अगर कोई मुख्यमंत्री ओबलाइज कर रहा है इस हद तक कि खुद हुडा की संपत्ति जगह जगह अटैच हो गई है ईडी में, इस हद तक उसने पार्टी के दामाद को ओबलाइज किया है, तो पार्टी की क्या औकात रह जाएगी कि वो हरियाणा में हुडा को काबू में करे। ये बेकाबू हो गए हैं, छत्रप जो हैं Congress के, ये बेकाबू हो गए हैं।
तो
सर उन, उन्हीं की ही ज़्यादा चली है टिकट वितरण में भी, टिकट डिस्ट्रीब्यूशन में भी। ऐसा माना जाता है कि दोनों के झगड़ों की वजह से जो टिकट डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी काफ़ी इफेक्ट हुआ, लेकिन जो मेजर चंक है, मेजर जो फेवर किया गया वो भूपिंदर हुड्डा को किया गया, ऐसा माना जा रहा है। यहाँ पर भी बिल्कुल वैसा ही हुआ, भूपेश बघेल को ज़्यादा फेवर किया गया और उनके हिसाब से टिकट वितरण हुआ और इसलिए थर्टी फाइव पर आकर अटक गई। हरियाणा और छत्तीसगढ़ में यह भी एक सिमिलैरिटी है कि दोनों नाइनटी नाइनटी सीट्स के असेंबलीज हैं, तो इसलिए यहाँ पर भी थर्टी फाइव के आसपास ही काउंट रहा छत्तीसगढ़ में भी Congress का, तो ये जो टिकट वितरण है उसमें भी बहुत बड़ा हाथ था।
दूसरा एक चीज मैं हरियाणा के रिजल्ट से ज्यादा बारीकी से देख रहा था, एक चीज और हो गई, वहां की रीजनल पार्टियां जो हैं वो खत्म हो गई इस असेंबली चुनाव में। कुल एक पार्टी को शायद दो सीट मिली है नब्बे में से, जो छत्तीसगढ़ में गोंडवाना को एक सीट मिली है, बाकी तमाम सीटें जो हैं ये दो पार्टियों के बीच में बटी हैं। तो ये जो है ये बाइपोलर कॉन्टेस्ट हो गया छत्तीसगढ़ जैसा ही हरियाणा में इस बार। जो पिछली बार भाजपा के साथ गठबंधन सरकार में जो थे उसके डिप्टी सीएम भी जो थे, उनकी पार्टी खत्म हो गई, जीरो है उनके हाथ में, कुछ नहीं है, नील बटा सन्नाटा जिसको कहते हैं। तो मुझको ऐसा लग रहा है कि छत्तीसगढ़ की तरह ही हरियाणा इस बार बाइपोलर रहा, वोटर का रुख बिल्कुल रुझान क्लियर रहा कि हमको इन दोनों में से किसी को जिताना है, जो उनको ठीक लगा उसको उन्होंने दिया।
सर मेरा अगला सवाल भी यही था कि कैसे बाइपोलर कॉन्टेस्ट हुआ। आईएनएलडी अभय चौटाला की पिछले बार तेरह सीटों पर कंटेस्ट किया उन्होंने, इस बार दस सीटों पर कंटेस्ट किया। इस बार उन्होंने दो सीट पाई, पिछले बार 2019 में जब हुआ था तो उन्होंने एक सीट पाई थी, लेकिन आईएनएलडी की जो स्थिति थी मोर और लेस वही रही। लेकिन दुष्यंत चौटाला, जैसे आपने कहा कि दुष्यंत चौटाला जो एक रूलिंग कोएलिशन का हिस्सा थे, जिनकी जेजेपी, जो डेप्यूटी सीएम भी रहे, फिर भी वो पिछले बार दस सीट जीत के इस बार जीरो पे कैसे आ जाते हैं? तो रीजनल पार्टी का जैसा आपने बताया रोल यहां बिल्कुल वो भी मैच कर रहा है।
मुझको एक चीज लगती है कि जब दो मेजर पार्टी के बीच बड़ा एक मेजर कॉन्टेस्ट रहता है, दोनों पार्टियां एक क्रेडिबल क्रेडिबल फ्रंट पेश करती हैं। दोनों ही पार्टियां अच्छी थी, छत्तीसगढ़ में भी दोनों पार्टी अच्छी थी, कोई भी पार्टी जीतती मुझको हैरानी नहीं होती। वही हरियाणा में है, Congress बीजेपी दोनों मजबूत पार्टियां। बीजेपी का तो डबल इंजन की सरकार बननी थी अगर जीतती तो, लेकिन Congress पार्टी भी अगर आप आम चुनाव देखें तो आम पार्टी में it had almost doubled its Lok Sabha seats, तो वो भी जो एनडीए और यूपीए या इंडिया कोलिशन, ये दोनों ही मजबूत ऑप्शन थे वहां पे हरियाणा में। हालांकि इन दोनों के एक एक लोग ही थे वहां, पार्टियां एक एक थी। तो मुझको ऐसा लगता है कि वोटर के सामने जब दो बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर चॉइस अवेलेबल रहती है कि ये भी मजबूत है ये भी मजबूत है, फिर तीसरों का मौका गायब हो जाता है। छत्तीसगढ़ में जैसे पिछले एक चुनाव में आप देखें, जोगी पार्टी को पांच सीटें मिल गई थी, पहली बार और आखिरी बार सीटें मिली थी जोगी को, उतनी खत्म हो गई उसके बाद। इस बार गोंडवाना गणतंत्र पार्टी एक ट्राइबल सीट से केवल एक सीट उनको मिली है और किसी पार्टी को कुछ नहीं मिला। यहाँ पे बसपा को कुछ नहीं मिला, जोगी को कुछ नहीं मिला, किसी को कुछ नहीं मिला।
तो जब दो मेजर पावर्स के बीच में कॉन्टेस्ट बड़ा क्लियर रहता है तो फिर रीजनल पार्टी, लोकल कैंडिडेट ये इनसिग्निफिकेंट हो जाते हैं, महत्वहीन हो जाते हैं।
सर, आपने इंडिया ब्लॉक का डिस्कशन किया। इंडिया ब्लॉक में Congress और आम आदमी पार्टी साथ में गई इलेक्शन पर, लेकिन आम आदमी पार्टी ने जो अपने कैंडिडेट्स थे बड़े क्लियर उतारे और अरविंद केजरीवाल ने स्टेटमेंट भी दे दिया है कि कहीं ना कहीं Congress, वो एक बहुत ही वेल्ड अटैक Congress पर करते हुए नजर आए अपने स्टेटमेंट में। और आम आदमी पार्टी इंडिया कोलिशन का हिस्सा है, लेकिन उसके बावजूद काफी अलग अलग भिन्न तरीके से उनके बिहेवियर, इलेक्शन कैंपेनिंग नजर आई हरियाणा में। आपको लगता है ये भी एक वजह थी? और साइलेंट वोटर्स, छत्तीसगढ़ में भी साइलेंट वोटर्स नहीं बहुत ज्यादा एक भिन्न तरीके से वोटिंग की, हरियाणा में भी यही हुआ। मनोहर लाल खट्टर इनफैक्ट यही बोलते हुए नजर आ रहे हैं कि पीएम की नीति तो काम आई ही, लेकिन साइलेंट वोटर्स ने वहां पर रुख बदल दिया।
मेरा ये मानना है कि आम आदमी पार्टी और Congress के बीच के जो इंटर रिलेशंस हैं, ये लोकसभा चुनाव, आम चुनाव जो थे उसमें तो क्लियर थे, लेकिन अभी जो है अलग अलग स्टेट में उन दोनों की स्टेट यूनिट्स जो हैं इनके बीच में बड़े कन्फ्रंटेशन है। जैसे पंजाब में आज आप Congress को कहें, दिल्ली में आप Congress को कहें कि आप सरेंडर हो जाओ, आम आदमी पार्टी को लड़ने दो, तो दिल्ली के Congress नेता कहेंगे, मेरी कई लोगों से बात भी हुई थी, वो कहेंगे हम पार्टी को बंद कर दें, दुकान फिर यहाँ पे दिल्ली में चलाएं क्यों, पूरा राज्य ही केजरीवाल को दे दो। तो जो स्टेट लीडर्स जो हैं दोनों ही पार्टियों के, आम आदमी पार्टी और Congress के, इनके बीच कन्फ्रंटेशन ज़्यादा ठीक उसी तरीके है जिस तरह से बंगाल में अधीर रंजन चौधरी Congress के और ममता बनर्जी, इनके बीच कन्फ्रंटेशन है। दिल्ली में ममता के रिलेशंस उतने खराब नहीं थे Congress के जितने कि राज्य में खराब थे, तो अधीर रंजन चौधरी को भी हटाना पड़ा Congress को। तो ये एक कॉन्ट्राडिक्शन नेशनल पार्टीज जितनी है उनकी स्टेट यूनिट और उनकी नेशनल यूनिट के बीच हमेशा बने रहेगा। आप किसी पार्टी का सपोर्ट करने के लिए, साथ देने के लिए अपने पार्टी की स्टेट यूनिट को पूरी तरह से खत्म नहीं कर सकते। ये हमने समाजवादी पार्टी, Congress और मायावती के कोलिशन में यूपी में भी देखा, हमने बिहार में भी देखा, हर जगह ये होता है। मैं इसको मेजर कॉन्ट्राडिक्शन नहीं मानता, ये एक माइनर कॉन्ट्राडिक्शन है जो आपकी नेशनल यूनिट और स्टेट यूनिट के बीच में एक जैसी नीति नहीं है, लेकिन ये चलेगा ऐसा। राज्य के नेता जो हैं अपने अस्तित्व को खत्म करके आत्मघाती फैसला थोड़ी लेंगे दूसरी पार्टी को सपोर्ट करने का। तो ये माइनर कॉन्ट्राडिक्शन चलते हैं राजनीति में।
सर, एक आखिरी सवाल मैनिफेस्टो पर, क्योंकि हमने अभी स्ट्रैटेजीज पर बात की, हमने बात की कि क्या Congress को करना चाहिए था, क्या बीजेपी को वर्क कर गया।
अब मैनिफेस्टोज की बात करें तो महातारी वंदन योजना यहाँ पर छत्तीसगढ़ में एक सुपर हिट एक फॉर्मूला बीजेपी का था, और क्योंकि Congress ने महातारी उनके गृहलक्ष्मी योजना की घोषणा दिवाली के दिन की थी, जो कि काफी लेट हो चुका था, पोलिंग के बिल्कुल दो दिन पहले की थी, जो असर नहीं दिखा, जिसकी वजह से Congress ने ये गलती दोहराई नहीं हरियाणा में और उन्होंने पहले ही अपनी योजना की वहां पे घोषणा कर दी। लेकिन बीजेपी ने भी बिल्कुल लाडो लक्ष्मी योजना उनकी की और इक्कीस सौ रुपए प्रति माह महीनों प्रति माह विमेन को देने की बात की। आपको लगता है ये भी एक फैक्टर रहा विमेन वोटर्स को रिझाने के?
मेरा मानना है कि राजनीति में चुनावों में जो घोषणाएं हैं, जिनको कुछ लोग फ्रीबीज कहते हैं, मोदी खुद रेवड़ी कह चुके थे इसको, सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है कि जिसको बीजेपी की एक वकील अश्विनी उपाध्याय ने फाइल किया है पीआईएल।
बिल्कुल, बिल्कुल, हाँ।
इन सब को देखते हुए भी मेरा ये मानना है, जिस किसी ने चालू किया हो, चाहे शिवराज सिंह ने मध्य प्रदेश में किया हो, बहन के नाम पर बेटी बहन, मामा हूं मैं, ये भांजी है मेरी, ये बहन है, जिसने भी ये शुरू किया हो, मुझको लगता है कि महिला पहली बार भारत की राजनीति में सेंट्रल फिगर है, किंग मेकर महिला है। तो छत्तीसगढ़ में जो महतारी वंदन योजना थी, इट वॉज नथिंग न्यू, ये केवल मध्य प्रदेश की कॉपी थी जहां शिवराज सिंह ने एक दर्जन योजनाएं ऐसी रखी और पंद्रह साल बीस साल से चुनाव जीतते आ रहे थे वो, केवल एक छोटा सा एक्सेप्शन छोड़कर जिसमें कमलनाथ मुख्यमंत्री बने थे। इन्होंने महाराष्ट्र में भी यही किया, लड़कियों के लिए महिलाओं के लिए योजना चालू की, यहाँ भी किया, ये वहां भी कर रहे हैं। अभी मध्य प्रदेश के बारे में आ रहा है खजाने में पैसा नहीं है और all time highest borrowing Madhya Pradesh सरकार को करनी पड़ी है इन्हीं योजनाओं की वजह से। लेकिन इन सब के बावजूद मेरा ये मानना है कि महिला को डायरेक्ट बेनिफिट पहुंचाने वाली अगर कोई योजना है तो मैं उसको, आप रेवड़ी कहो, फ्रीबीज कहो, जो भी कहो, मैं उसके पक्ष में हूं। उसने भाजपा को यहाँ पर जीत दिलाई। वो महाराष्ट्र में जहां चुनाव आगे खड़े हुए हैं वहां अभी से माहौल बन रहा है। मध्य प्रदेश में उसने जीत दिलाई, शिवराज का मामा हूं मैं, बहन, ये सब उसने जीत दिलाई। मुझको लगता है कि चाहे कर्ज हो जाए राज्य के ऊपर, चाहे जो हो जाए, अगर आपको कोई एक एक तोहफा अगर बांटना है चुनाव में तो वो महिला को डायरेक्ट बेनिफिट पहुंचाने वाला होना चाहिए। मैंने छत्तीसगढ़ में दर्जनों महिलाओं से रूबरू बात नहीं हुई, उनके परिवार के लोगों से बात हुई, उनका कहना है एक हजार रुपया महीना उनके लिए बहुत बड़ी ताकत है। वो एक हजार रुपये महीना में अपना आलता खरीद लेती है या अपना पाउडर, बिंदी, चूड़ी खरीद लेती है। कई तरह की चीजें महिलाएं उस पैसे से खुद कर पा रही हैं। तो मुझको लगता है कि हरियाणा में भी यही हुआ, दोनों पार्टियों ने किया, थोड़ा सा उन्नीस बीस का फर्क था, उससे बहुत फर्क नहीं पड़ता। तो जहां दोनों पार्टी के मैनिफेस्टो इस मुद्दे पर उन्नीस बीस थे, शायद दो हजार रुपया महीना, इक्कीस सौ रुपया महीना, इतना ही फर्क था। तो इस मुद्दे का तो फर्क वहां पे नहीं पड़ा, दोनों न्यूट्रलाइज हो गए, दोनों समय पे अनाउंस हो गए। छत्तीसगढ़ जैसा नहीं हुआ जहां पर कि Congress पार्टी दिल्ली में बैठकर चिदम्बरम बोल रहे हैं, वेणुगोपाल बोल रहे हैं, Rahul Gandhi बोल रहे हैं, यहाँ पर छत्तीसगढ़ के भीतर टी एस सिंहदेव बोल रहे हैं, महंत बोल रहे हैं, लेकिन भूपेश ने अनाउंस नहीं किया था कि मैं अनाउंस नहीं करूंगा। उन्होंने अपने करीबी लोगों के बीच कहा था, मैं चाहे चुनाव हार जाऊं, मैं ये महतारी वंदन जैसा कुछ घोषणा नहीं करूंगा। पार्टी के दबाव डालने के बाद उन्होंने चिदम्बरम के सामने Congress ने पूरा का पूरा हिसाब किताब रखा, कितना पैसा लगेगा, कहां से पैसा आएगा, क्या होगा। जब चिदम्बरम ने ओके किया तब जाके छत्तीसगढ़ में पार्टी ने कहा इसको लागू करो, अनाउंस करो। उसमें शायद पांच दिन भूपेश बघेल ने गंवा दिए थे। और दिवाली की दोपहर को जब मैं बीरनपुर में था, ईश्वर साहू को इंटरव्यू कर रहा था, तो मेरे फोन पे खबर आई थी कि यहाँ पर भूपेश बघेल ने महतारी वंदन के मुकाबले ये घोषणा की है, शायद बारह सौ रुपया महीना ऐसा कुछ था। इतना लेट हो चुका था, उसका कोई असर नहीं हुआ। मैं आपसे फिर कह रहा हूं, हरियाणा के मैंने दोनों पार्टी के मैनिफेस्टो देखे हैं। मैनिफेस्टो बहुत बड़ा नहीं था, उसमें एक चीज शायद हरियाणा में असर कर सकती थी, जो वहां बीजेपी ने कहा कि हम अग्निवीर जितने लौट के आएंगे हम सबको नौकरी पे रखेंगे, ये बड़ी बात थी। हरियाणा, हिमाचल ये दो स्टेट ऐसे हैं, पंजाब, जो कि फौज में बड़ी संख्या में लोगों को भेजते हैं, उनका कल्चर है फौज का। दिल्ली पुलिस में देखेंगे तो अधिकांश हरियाणवी सिपाही आपको दिखेंगे। तो इनका इनका मिजाज है बाहर जाकर यूनिफॉर्म का काम करना। मुझको लगता है उस एक मोर्चे पर चूंकि Congress लगातार अग्निवीर योजना का ही विरोध कर रही थी और बीजेपी ने कहा हम अग्निवीर को नौकरी देंगे रेगुलर, तो मेरा ऐसा मानना है कि ये एक मुद्दा जो है उनके बीजेपी के घोषणा पत्र का ये काम आया होगा।
डेफिनेटली ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है जो काम आया और Congress के लिए सीखने वाली बात यही है कि किस तरह से उनको अपनी गलतियों को सुधारना चाहिए। छत्तीसगढ़ में भी वही गलती हुई और उसके बावजूद हरियाणा में भी उन्होंने इंटरनल सबोटाज कंट्रोल नहीं कर पाने की उनकी कैपेबिलिटी, उनको उसकी वजह से एक पूरा एक स्टेट खोना पड़ा है। तो बहुत सिमिलर ये दोनों फाइट रहे, बहुत सिमिलर ये दोनों इलेक्शंस रहे और रिजल्ट डेफिनेटली बहुत ज्यादा ही एक दूसरा छत्तीसगढ़ की याद दिलाने वाले रहे और ये सारी सिमिलैरिटीज डेफिनेटली रही। मैं सुमी केवल पटेल, वीडियो जर्नलिस्ट राघवेंद्र पांडे के साथ छत्तीसगढ़ से आज तक।